Hi hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं फिर से आपके लिए F nineteen pro plus series के पार्ट्स की प्राइस के लिए एक वीडियो फिर से लेके आया हूँ। अगर आप एक Oppo F nineteen Pro plus five G user हो और अगर आपको इसके पार्ट चेंज करना है तो यह ये वीडियो जो है आप ही के लिए, आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना चाहिए। अगर मेरे वीडियो से अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और शेयर करिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं F nineteen Pro plus five G का पार्ट्स की प्राइस के बारे में। बात करते हैं इसके डिस्प्ले की। तो अगर आपको F nineteen pro plus का डिस्प्ले चेंज करना है तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर में पे करना पड़ेगा six thousand nine hundred ninety rupees, यानी सात हज़ार आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा सर्विस सेंटर में। बात करते हैं इसके मेन बोर्ड की। अगर किसी वजह से इसका मेन बोर्ड अगर आपका ख़राब होता है तो आपको सर्विस सेंटर में पे करना पड़ेगा इसके लिए twelve thousand nine hundred ninety, यानी तेरह हज़ार रुपये आपको इसके लिए सर्विस सेंटर में पे करना पड़ेगा। बात करते हैं इसके बैटरी की। अगर बैटरी आपको इसकी चेंज करना है तो सर्विस सेंटर में आपको पे करना पड़ेगा, यानी सत्रह सौ समथिंग आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा सर्विस सेंटर में। इसकी बात करते हैं रियर कैमरे की। जो बैक कैमरा इसका फिफ्टी मेगापिक्सल है, तो इसका अगर बैक कैमरा आपको चेंज करना है तो इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा two thousand nine hundred ninety rupees, यानी तीन हज़ार तक आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा बैक कैमरे के लिए। बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरे की। फ्रंट कैमरा जो है इसका पंद्रह सौ रुपये का रहेगा, आपको सर्विस सेंटर से इजीली इसका फ्रंट कैमरा चेंज करके मिल जाएगा। बात करते हैं इसकी एयरफोन की। अगर एयरफोन आपको इसी की परचेज़ करनी है हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, चार सौ रुपये में आपको इसकी एयरफोन मिल जाएगी। बात करते हैं इसकी डाटा केबल और चार्जिंग केबल एक ही है, तो इसका अगर डाटा केबल चार्जिंग केबल आपको सर्विस सेंटर से पे करना है तो इसकी डाटा केबल जो रहेगी four hundred ninety rupees, five hundred तक आपको इसको सर्विस सेंटर में पे करना पड़ेगा। बात करते हैं इसके अडेप्टर की। इसका अडेप्टर जो है फिफ्टी वाट का सुपर फास्ट चार्जर इसका भी दिया हुआ है, तो इसका अडेप्टर आपको मिल जाएगा, यानी कि इक्कीस सौ रुपये तक आपको इसके अडेप्टर के लिए पे करना पड़ेगा। और लास्ट फाइनल बात करते हैं इसके बैक पैनल की। अगर इसका बैक पैनल आपको चेंज करना है F nineteen Pro plus five G का, तो इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा नाइन हंड्रेड नाइन्टी रुपये, यानी हज़ार रुपये में आपको जो है इसका बैक पैनल चेंज करके मिल जाएगा। तो ये तो सारी चीज़ हो गई इसके पार्ट्स की प्राइस के बारे में। अगर आपको सर्विस सेंटर में जाने के बाद पार्ट चेंज करना है तो प्लस आपको इसके अलावा आपको पे करना है two hundred ninety five rupees, जो कि इसका सर्विस चार्ज रहेगा। तो आपको सर्विस चार्ज और इसका पार्ट्स का दोनों का आपको मिला के एक साथ पे करना है। तो मेरी वीडियो अगर कोई भी तरह से अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.